हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो माय चनल आज की वीडियो में जियोग्राफिक के कुछ मोस्ट इंपोर्टन कोशें और आंसर के क्वेस करेंगे तो इससे आप अपने माइंड मैपिंग कर सकते हैं तो फ्रेंट्स अगर आप में चैनल पे नहीं तो प्लीज लाइक इन ना भुले जिसे वीडियो की साइन नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुचे तो फ्रेंट्स स्टार्ट कोते हैं फॉस कोशन है निमने लिखित में से कौन प्रिथ्वी की परीधी का निर्धारन करने वाला पहला वेक्ति था ए प्लेटो बी अरस्ट सी एराटो नीथ करेंट्र ओप्ष्ण हो जाएगा तो फ्रेंट्स करेंट्र ओप्ष्ण हो जाएगा फ्रेंट्स पहले आप करो देन मेरे अंसर से प्रीचे करो और आप पता करो कि आपके कितने में से कितने इस 15 टोटल 15 कोशन मैं क्यों क्यों कराऊंगी और उन में से आप देखना कि आपके टोटल कितने सही जाते हैं और मुझे comment box में comment करके जरूर बताइए तो फ्रेंट नेक्स कोशन है बया राम खान छेत्र जो हाली में खबरों में था डैस में इस्थित है कहां इस्थित है फ्रेंट्स A. आंधर प्रदेश में B. करनाटक में C. तमिलादु में D. मध्य प्रदेश में तो फ्रेंस करेक्ट ऑप्षन है A. आंधर प्रदेश में इस्थित है निसकोशन है लूनी नदी जो लवनावरी नदी भी कहलाती है निम्न लेखिन में से किस रेणी से निकलती है A. हिमाले परवत माला B. अरावली परवत माला C. विंदे परवत माला या D. सपूत तारा काज की एक नदी है और यह अजमेर के पास अरावली रेंज की पुसकर घाटे से निकलती है और 530 किलो मीटर की दूरी करने के बाद गुजरात के कच्छ के रन में दलदली भूमी में समाप्त होती है और इसे पहले सागर मती के नाम से जाना जाता है फिर गोविनगर से बी सी कोगू द्वीप या सी क्यू सुद्वीप या डी दक्षीनी होंसू तो फ्रिंस करेक्ट ओप्शन हो जाएगा इसका बी सोग सी कोगू द्वीप से निकलती है नेक्स कोशन है कि निमने लिखित में से कौन सा खनीच केलसियम और मैगनीशियम का कार्बोनेट है? A. Huntite, B. Baritocyte, C. Dolomite, D. Anchorite तो friends correct option हो जाएगा इसका C. Dolomite Next question है निमने लेखित में से कौन नवपाशान क्रांती को सर्वोतम रूप से परिभाशित कर सकता है A. Harit क्रांती, B. Pradogiki की क्रांती, C. दूध क्रांती, D. क्रिशी क्रांती तो friends correct option हो जाएगा इसका D. क्रिशी क्रांती Next question है निमने लेखित में से समुद्र के किनारे पानी का अंशिक रूप से घिरा हुआ सरीर क्या है जहां नदियों और नालों का ताजा पानी समुद्र के खारे पानी के साथ मिलता है और मिल जाता है तो friends उसे क्या आप कहते है हम A. मुहाना, B. B. रिया, C. जुआरिय बोर या D. लैगून तो friends correct option हो जाएगा इसका A. मुहाना कहलाता है Next question देखते हैं नाइन्थ question है कि महानदी नदी का उद्यम भारत के निमने लिखित में से किस राज्य से होता है तो friends correct option हो जाएगा इसका A. 36 गड़ की राज्य से यह होता है Next question है तेंथ question कि निमने लिखित में से कौन सा नदी भारत में सुपर इमो इंपोज ड्रेनिज सिस्टम का एक उदारन है A. रवी, B. नर्मिदा, C. गंगा या D. चंबल तो friends correct option है इसका D. उप्शन चंबल एक इसका उदारन है Next question है 11 question कि विश्व के कुल भागौलिक छेतरफल का कितना भाग भारत से अच्छादित है A. 1.4% B. 2.4% C. 3.4% D. 4.4% तो friends correct option है B. 2.4% अच्छादित है Next question है कि चांदीपूर मिसाइल परिक्षन रेंज डैस में इस्थित है कहां इस्थित है ओरीशा में, आंधर प्रदेश में, केरल में या पस्चिम बंगाल में तो friends correct option है इसका A. ओरीशा में इस्थित है चांदीपूर मिसाइल परिक्षन रेंज Next question है किस राज्जी सरकार ने राजीव गांधी राष्टिय उद्यान का नाम बदल कर औरंग राष्टिय उद्यान कर दिया है A. दिली B. पस्चिम बंगाल C. असम D. उत्तराखंड तो friends correct option है इसका C. असम में उद्यान कर दिया Next question है भारत में सबसे लंबी टर्ट रेखा किस राज्जी की है A. आंधरप्रदेश B. महारास्ट C. गुजरात D. पस्चिम बंगाल तो friends इसका correct option है C. गुजरात की जो टर्ट रेखा है वो सबसे लंबी टर्ट रेखा है Next question है कि निमने लिखित में से कौन सा देश कुल भागौलिक छेतफल की दृष्टी से भारत की सबसे बड़ा नहीं है A. ब्राजील B. कनेडा C. आस्ट्रेलिया D. दक्षिन अफ्रिका तो friends गरेक्ट ओप्षिन इस दिए दक्षिन अफ्रिका तो friends आज के लिए बस इतना ही मिलते है